सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आपकी बॉडी के साइड में बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा फैट जमा हो गया है जिसको कि आप कम करना चाहते हैं? साथ ही साथ आपको फ्रोजन शोल्डर की समस्या है या फिर आपके शोल्डर्स जॉइंट बहुत ज़्यादा स्टिफ हैं और आप अपनी इस समस्या को भी दूर करना चाहते हैं। यदि आपको कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम है, आप किसी एक चीज़ पर फोकस नहीं कर पाते हैं या फिर आपको फटीक है, तो हम आपको बताने जा रहे हैं आज एक ऐसे आसन का अभ्यास जिसका कि नाम है परिघासन, और इस आसन को हम इंग्लिश में gate pose कहते हैं। ये आपकी इन सारी समस्याओं को दूर करने में आपकी मदद करेगा। मैं अतुल मिश्रा siddhi yoga से आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, अपने आसन का अभ्यास शुरू करने से पहले हम अपने इस आसन की कॉन्ट्राइंडिकेशंस को समझ लेते हैं। तो दोस्तों, इस आसन के अभ्यास करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको नी से रिलेटेड कोई इंजरी है या फिर आपको नी पेन है, साथ ही साथ आपको शोल्डर जॉइंट से रिलेटेड कोई समस्या है या फिर आपको शोल्डर्स में पेन है, तो आपको इस आसन का अभ्यास नहीं करना है। तो चलिए अब हम शुरुआत करते हैं अपने आसन के अभ्यास की। तो सबसे पहले इस आसन का अभ्यास करने के लिए आपको वज्रासन की पोजीशन में आ जाना है। तो जिस तरीके से मैं बैठा हुआ हूँ, ये वज्रासन की पोजीशन है। आपको इस वज्रासन की पोजीशन में आ जाना है। इसके बाद आपको अपने दोनों घुटनों पर खड़े हो जाना है, यानी कि अपने हिप्स को ऊपर उठाते हुए अपने दोनों घुटनों पर आपको इस तरीके से खड़े होकर दोनों हाथ अपनी बॉडी के साइड से रखने हैं। उसके बाद पहले हम इस आसन का अभ्यास अपनी राइट साइड से करेंगे। तो आपको अपनी राइट लेग को राइट साइड इस तरीके से खोल देना है। अगर आपको लगता है कि आपके नी में पेन हो रहा है, इस तरीके से आपके नी हर्ट हो रहे हैं, तो आप कोई भी घर पे सॉफ्ट चीज़ लेकर, यानी कि ब्लैंकेट या फिर पिलो कुछ भी लेकर आप उसको अपने घुटने के नीचे इस तरीके से रख सकते हैं, जिससे कि आपके नी पर ज़्यादा प्रेशर ना पड़े। अदरवाइज अगर आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है आपके नी में, तो आप इस आसन को अवॉइड करें, या फिर अर्थराइटिस की समस्या में आपको इस आसन का अभ्यास नहीं करना है। तो दोनों हाथों को बॉडी के साइड से रखेंगे, अपने राइट पाम को राइट थाई पर रखेंगे और धीरे धीरे अपने लेफ्ट हैंड को अपनी बॉडी के साइड से अपनी सारी उंगलियां पूरी तरीके से खोलते हुए ऊपर की तरफ उठा लेना है। स्पाइन बिल्कुल सीधी रहेगी। फिर उसके बाद आपको गहरी श्वास अंदर भरनी है और श्वास छोड़ते हुए अपने राइट हैंड को धीरे धीरे स्लाइड करेंगे और अपनी बॉडी को राइट साइड लीन करेंगे इस तरीके से। ध्यान रहे पीछे की तरफ से आपके जो दोनों हिप्स हैं वो एक लाइन में रहेंगे, आपको इस तरीके से बॉडी को पीछे की तरफ मूव नहीं करना, बॉडी को आगे की तरफ रखेंगे। आपकी ये दोनों पेल्विक बोन्स जो हैं, यहाँ पर आपके दो बोन्स होती हैं जिनको कि हम पेल्विक बोन्स कहते हैं, इन दोनों को आपको एक लाइन में रखना है। हाथ की उंगलियां खुली रहेंगी और धीरे धीरे जितना हो सके उतना साइड स्ट्रेच आपको करना है इस आसन के अभ्यास से। तो जैसा कि देख सकते हैं इस आसन के अभ्यास से आपकी जो साइड मसल्स है वो पूरी तरीके से स्ट्रेच होती है। तो जिन लोगों को यहाँ पर एक्स्ट्रा फैट होता है, उनकी साइड मसल्स जो हैं बहुत ज़्यादा फैटी हो जाती हैं, तो आप इस आसन के अभ्यास से अपना साइड फैट कम कर सकते हैं। साथ ही साथ आपकी जो राइट लेग है इसकी भी स्ट्रेचिंग हो रही है, तो आपकी calf muscles, back of the knee muscles और पेल्विक मसल्स और हैमस्ट्रिंग मसल्स को एक बहुत अच्छा स्ट्रेच मिलता है। और यहाँ पर आपकी जो लेफ्ट थाई मसल है इस पर प्रेशर पड़ता है, जिसकी वजह से आपकी मसल्स की टोनिंग होती है, जिससे आपकी जो थाई मसल्स हैं वो और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती हैं इस आसन के अभ्यास से। तो जिस तरीके से हमने इस आसन का अभ्यास राइट साइड से किया है, उसी तरीके से आपको इस आसन का अभ्यास लेफ्ट साइड से भी करना है। तो चलिए आप करते हैं इस आसन का अभ्यास अपने दूसरी तरफ से। तो आपको दोनों घुटनों को मिला लेना है। दोनों घुटनों को मिलाने के बाद अपने लेफ्ट लेग को साइड से खोल देंगे, स्पाइन को बिल्कुल सीधा रखेंगे, पेल्विक बोन को वन लाइन में रखेंगे। बहुत से लोगों के साथ ये समस्या आ सकती है कि जैसे वो अपने पैर को खोलते हैं उनकी बॉडी इस तरीके से टिल्ट हो जाएगी। तो आपको ध्यान रखना है, आपको अपनी बॉडी को सामने की तरफ रखना है, जिससे कि ये आसन आपके हिप जॉइंट के अलाइनमेंट को भी बेटर बनाता है। अगर आप इस तरीके से टर्न हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपकी जो हिप जॉइंट है उसका अलाइनमेंट या फिर पेल्विक जॉइंट जो है उनका अलाइनमेंट सही नहीं है। आपको पैर को साइड की तरफ सीधा करने के बाद सामने की तरफ देखना है। दोनों शोल्डर और पेल्विक बोन्स स्क्वायर बनाएंगे, एक लाइन में होंगे। अपनी लेफ्ट पाम को लेफ्ट थाई पर रखेंगे, राइट हैंड को साइड से धीरे धीरे ऊपर की तरफ उठाएंगे, फिंगर्स को खोलेंगे, पुल करेंगे शोल्डर को ऊपर की ओर, गहरी श्वास अंदर लेंगे, श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे साइड स्ट्रेच करेंगे। साइड स्ट्रेच करते हुए जैसे कि मैंने आपको बताया था, राइट साइड से आपको अपने दोनों हिप्स को पीछे की तरफ से फ्लैट रखना है, एक लाइन में रखना है। पेल्विक बोन्स को एक लाइन में रखेंगे। आपकी साइड मसल्स में जो खिंचाव आ रहा है आपको सारा ध्यान उसी खिंचाव पर रखना है और अपने फाइनल पोज में श्वास लेते रहेंगे और सांस छोड़ते रहेंगे। वापस आने के लिए उसी तरीके से जिस तरीके से आप आए थे, श्वास लेते हुए अपनी बॉडी को सीधा कर देना है। श्वास छोड़ते हुए राइट हैंड को नीचे की तरफ लेके आएंगे, उसके बाद दोनों घुटनों को मिला लेंगे और फिर वज्रासन की पोजीशन में वापस आ जाएंगे। तो दोस्तों ये हमने अभ्यास किया था परिघासन यानी कि gate pose का, और हमने आपको बताया कि इस आसन के अलाइनमेंट को आप किस तरीके से बेटर बना सकते हैं, क्योंकि अलाइनमेंट जो है हर आसन का सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है।
अगर आपका आसन का अलाइनमेंट सही नहीं है तो आप उसके जो फिजिकल बेनिफिट हैं वो नहीं ले पाएंगे, जिससे कि आपकी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं बढ़ेगी। तो इसलिए आसन का अभ्यास करते हुए उसके अलाइनमेंट को ध्यान रखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि इस आसन के अभ्यास से आप अपनी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ा पाएंगे। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इस आसन का अभ्यास एज अ बिगिनर आप दो से तीन राउंड कर सकते हैं और हर राउंड में आप इस आसन को बीस से तीस सेकंड तक होल्ड कर सकते हैं। तो आप इस आसन का अभ्यास करिए और अभ्यास अगर आप अच्छे तरीके से करेंगे तो आप इसके ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट ले पाएंगे। तो आप करिए परिघासन gate pose का अभ्यास। हम जल्दी ही मिलते हैं एक नए आसन के साथ आपसे। तब तक के लिए नमस्कार।